हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है obtuse S पे। मैं आपकी एडुकेटर स्वाति। आज मैं WPI में जो रिफॉर्म हुआ है उसके बेस ईयर में और उसके बास्केट में कितनी कमोडिटीज़ है उसके बारे में आपके कॉन्सेप्ट को लेके आई हूँ। तो जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो WPI क्या है, उसका जो डाटा है वो कब प्रस्तुत हुआ होता है और WPI जो है वो किसके लिए महत्वपूर्ण है, उसमें कितनी कमोडिटीज़ आती हैं, वो पिछले वीडियो में हमने उसके लिए बात किया था। तो आज हम जानेंगे कि WPI एक्चुअली में अब उसमें बेस ईयर क्या है और उसमें कितने डाटाज हैं और वो किसके लिए यूज़फुल है। तो आज हम उसको जानेंगे और प्लस आज हम लोग CPI भी जानेंगे और कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न को भी देखेंगे। तो जो आपका WPI है, जो उसमें WPI में हम लोगों ने पिछली बार जाना था कि छः सौ छिहत्तर यानी सिक्स हंड्रेड सेवेंटी सिक्स जो है कमोडिटीज़ थी, पर अब रिफॉर्म किया गया, सुधार किया गया, उसमें अब कितनी कमोडिटीज़ ऐड कर दी गई, सिक्स हंड्रेड नाइन्टी सेवन कमोडिटीज़ यानी छः सौ सत्तानवे कमोडिटी को ऐड कर दिया गया। और बेस ईयर जो हमारा मान लिया गया है वो क्या है, 2011 और 2012, 2017 मई में ऐसा ये माना गया। ठीक है, तो अब आपके WPI में कितनी कमोडिटीज़ आती हैं, टोटल आपकी 697 कमोडिटीज़ आती हैं और 676 जो है आपके पहले 2004 में था, जब 2004 को हम लोग बेस ईयर मान के चलते थे। तो, तो ये अब WPI है। WPI जो है वो किसके लिए महत्वपूर्ण है, तो आपकी जो आ, सरकार है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, वो इसके लिए महत्वपूर्ण है। जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो inflation रेट को जो मापती है, यानी महंगाई दर को जो मापती है, वो किसके द्वारा मापती है, थोक मूल्य सूचकांक के द्वारा जो है मापती है, यानी WPI के द्वारा मापती है। तो जो WPI है यानी आपका थोक मूल्य सूचकांक, उससे जो गवर्नमेंट है वो पता कर लेती है कि कितना ज़्यादा मतलब आपके किसी भी कमोडिटी यानी किसी भी वस्तु के प्राइस में बढ़ोतरी होने वाली है, यानी वो पहले ही इसको पता कर लेती है। तो अब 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 आप लोग याद रखिएगा, पिछले वीडियो में हमने देखा था कि 2004 के अकॉर्डिंग क्या था, पर अब हम लोग देखेंगे कि 2017 मई में बोला गया कि हमारा जो बेस ईयर है वो कितना है आपका 2011 और 12, और उसमें टोटल कमोडिटीज़ कितनी है, 697 कमोडिटीज़ आपकी इंक्लूड की गई WPI में। और जो WPI होता है बेसिकली आपका गुड्स से रिलेटेड होता है। ठीक है, उसमें क्या होता है इन्वॉल्वमेंट, बस सिर्फ गुड्स का होता है। छः सौ सत्तानवे उसमें क्या है, सिर्फ गुड्स है। अब हम लोग जानेंगे कि CPI क्या है, यानी Consumer Price Index क्या है।
इसमें 2000 में 2011 में रिफॉर्म किया गया और रिफॉर्म में कृषि मजदूर और ग्रामीण मजदूर और आपके शहरी जो मजदूर थे, उनको जैसे कि शहरी ग्रामीण और शहरी ग्रामीण की कैटेगरी में बांट दिया गया। जबकि पहले क्या था अलग अलग था, यानी ये तीन कैटेगरी बना दी गई। जो CPI है उसका बेस ईयर आपका क्या है, उसका भी 2012 है उसका बेस ईयर, ठीक है। और इसमें जो टोटल नंबर ऑफ कमोडिटीज़ और सर्विस आती है वो 200 है और इसमें जो है क्या क्या चीज़ आती है, गुड्स और सर्विस दोनों आता है, ठीक है। जबकि आपका WPI में क्या था, उसमें हम सिर्फ देख रहे थे कि कमोडिटीज़ थी, पर CPI में दोनों चीज़ आपका यानी गुड्स एंड सर्विस दोनों आ जाता है, ठीक है। CPI के अंतर्गत गुड्स और सर्विस दोनों आता है और इसका जो बेस ईयर वो क्या है, 2012 है, ठीक है। CPI के अंतर्गत गुड्स और सर्विस दोनों आता है। CPI, CPI प्रयोग RBI inflation rate और रेपो रेट को निर्धारित करने के लिए प्रयोग करती है। तो जो WPI था उसका WPI का प्रयोग कौन करता था, आपकी सरकार प्रयोग करती थी, जबकि आपकी CPI का प्रयोग कौन करता है, आपकी RBI इसका प्रयोग करती है, ठीक है। इसका डाटा आपके सेंट्रल स्टैटिकल ऑर्गेनाइजेशन है CSO के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है। ये याद कर लीजिएगा, ये महत्वपूर्ण है। तो CSO के द्वारा जो है प्रस्तुत किया जाता है क्या, आपके CPI का जो डाटा है। शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के संज्ञान में रख, रख कर इसके आंकड़े मासिक और वार्षिक निकाले जाते हैं। इसके जो आंकड़े आते हैं वो कब आते हैं, मासिक और वार्षिक भी आते हैं। तो पर क्वेश्चन आएगा कि जो CPI का आंकड़ा कब आता है, तो आप बताएंगे कि मासिक आता है। वार्षिक आंकड़े जब निकाले जाते हैं तो चार्ट में एक महीने पीछे के CPI आंकड़े दिए जाते हैं, यानी अगर आपको फरवरी में पूछा जा रहा है तो आप जनवरी का आंकड़ा देंगे, अगर मा-, मार्च का पूछा जा रहा है तो फरवरी का आंकड़ा देंगे, ठीक है। तो ऐसे दिया जाता है। और इसके अंदर कितनी गुड्स एंड सर्विसेज आ जाती है आपकी, वस्तु और जो है सर्विस टोटल 200 आपकी आती है। तो ये है हमारा CPI। अब हम एक बार जान लेते हैं कि क्या होता है WPI और CPI में डिफरेंस, ठीक है। तो WPI जो होता है आपका, इसमें WPI में इसको जो नापती है वो कौन सा ऑर्गेनाइजेशन नापती है, NSSO, ठीक है, नेशनल स्टैटिकल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। और इसको कौन नापता है आपके CSO। इसमें टोटल कमोडिटीज अब कितनी है, nine hundred sorry six hundred ninety seven है और इसके अंतर्गत 200। जबकि CPI में क्या होता है, गुड्स एंड सर्विस दोनों होता है, और WPI में क्या होता है, सिर्फ आपका गुड्स, ठीक है, वस्तु आती है, पर इसके अंतर्गत क्या है, CPI के अंतर्गत दोनों आ जाती हैं, गुड्स और सर्विस दोनों आ जाती हैं, ठीक है। और जो WPI का प्रयोग है वो कौन करता है आपके, गवर्नमेंट, सरकार इसका प्रयोग करती है, वो पहले ही इन्फ्लेशन रेट को बता देता है, जबकि CPI का प्रयोग कौन करता है, आपकी RBI करती है। तो ये हमारा बेसिक डिफरेंस है। और WPI का जो बेस ईयर है वो कितना है, 2012, और CPI का भी 2011 और 12 इसका आपका बेस ईयर है, ठीक है। तो ये हमारा रहा आज CPI और WPI। तो आगे हम इस पे जो क्विज़ है वो अटेम्प्ट करेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करना ना भूलिएगा। Thanks for watching.